हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको NPS में स्कीम चेंज करना चाहिए या नहीं। आप स्कीम चेंज कर सकते हैं अगर आपको चाहिए ज़्यादा प्रॉफिट, या आप स्कीम चेंज कर सकते हैं आपको चाहिए ज़्यादा सेफ्टी। लेकिन क्या स्कीम चेंज करने से हमें ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है, इक्विटी में ज़्यादा एक्सपोजर मिलता है? अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप NPS में अपना कंट्रीब्यूशन करते हैं तभी वीडियो को जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं कुंवर जयंत सिंह आपके अपने चैनल Finance Key Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर हम फाइनेंस की नॉलेज लेकर Financial Freedom के अपने कदम आगे बढ़ाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा और साथ में इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की पाठशाला। दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट ऑटो चॉइस मिलता है, जहां पर आपका जो कंट्रीब्यूशन होता है वो मैनेज किया जाता है। इसमें आपके एम्प्लॉय का भी कंट्रीब्यूशन शामिल होता है और ये प्री डिफाइंड सिस्टम के अनुसार चलता है। अर्थात तय है कि अगर एम्प्लॉय हैं तो उनकी एज वाइज कितना फंड किस स्कीम में जाएगा, अर्थात इक्विटी में कितना जाएगा, गवर्नमेंट बॉन्ड में, कॉर्पोरेट बॉन्ड में, एसेट क्लास ए में, और जो डेप्ट होंगे म्यूचुअल फंड उन सब में कितना जाएगा, मैक्सिमम तय हो जाता है। अब ये बहुत से एम्प्लॉय मेरी तरह सोचते हैं कि इक्विटी में ज़्यादा एक्सपोजर मिले जिससे लॉन्ग टर्म में उन्हें अच्छा रिटर्न मिल सके, और इस लालच में हम लोग स्कीम प्रेफरेंस चेंज करते हैं, पेंशन फंड मैनेजर चेंज करते हैं। तो हम बात करेंगे कि क्या पेंशन फंड मैनेजर हमें चेंज करना चाहिए, स्कीम चेंज करना चाहिए, स्कीम चेंज करने पे हमें प्रॉफिट होगा। तो दोस्तों, मेरा जो एक्सपीरियंस आया है, जो मैंने अब तक देखा है, अगर आप स्कीम चेंज करते हैं तो आपको वहाँ पर नुकसान होने वाला है। अगर आप इक्विटी में ज़्यादा एक्सपोजर चाहते हैं, अगर आप सेफ्टी ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप स्कीम चेंज कर सकते हैं। आप कंजर्वेटिव लाइफ साइकिल में जा सकते हैं, वहाँ पर सेफ्टी बहुत ज़्यादा है, सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा है, वहाँ डेप्ट फंड में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होते हैं, इक्विटी में एक्सपोजर बहुत कम हो जाता है। तो निश्चित तौर पर मार्केट का की वोलेटिलिटी का आपको फ़ायदा या नुकसान कुछ भी नहीं होता है। अब आप इक्विटी में ज़्यादा एक्सपोजर चाहते हैं और इसलिए चले जाते हैं एक्टिव फंड में। तो जब आप एक्टिव चॉइस चुनेंगे तो किसी एक पेंशन फंड मैनेजर के साथ आपको जाना होगा, वहाँ पे आपको सिर्फ स्कीम जी मिलेगी। तो स्कीम जी मतलब आपका गवर्नमेंट बॉन्ड। तो इस एक्टिव चॉइस तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए बिल्कुल भी नहीं है। अब बात कर लेते हैं ऑटो चॉइस में, तो यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट आपको एग्रेसिव लाइफ साइकिल मिलती है, जहाँ पर आपका इक्विटी में सबसे ज़्यादा एक्सपोजर मिल सकता है वो 75% तक। उस पर मैं अभी लाए तो एक छोटे से वीडियो में बात भी करूँगा, आपको दिखाऊंगा कि क्या आपका सच में एग्रेसिव में है। तो ये मैंने चेंज पीएफएम के ऑप्शन में गया और एक्टिव चॉइस, एक्टिव चॉइस में ऐड करेंगे हम पेंशन फंड मैनेजर और स्कीम। तो यहाँ पर मैंने एक कोई भी चुन लीजिए, मैंने, मैं यहाँ पर दो चुन के दिखाऊंगा।
तो यहाँ पर आप scheme देखेंगे तो scheme जी टीयर वन में मिलेगी, सिर्फ एक ही scheme का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आप परसेंटेज चुन सकते हैं। तो यहाँ मैंने पहले हंड्रेड किया, लेकिन नहीं, मुझे तो दो करने हैं, तो इसको मैं करूँगा फिफ्टी। अगर हंड्रेड हो जाएगा तो दूसरा एक्सेप्ट नहीं करेगा। और फिर मैं ऐड के बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैंने दूसरी कोई कंपनी यहाँ पर चुन ली। तो यहाँ पर मेरे पास चुनने के लिए आठ कंपनियाँ हैं, कोई भी आप चुन लीजिए, सब में आपको scheme जी ही मिलेगा और ये परसेंटेज आप तय करें तो ये सौ परसेंट हो जाएगा। आप सबमिट करेंगे तो आपका वेरिफिकेशन के लिए चला जाएगा। अब देखिए आपको एग्रेसिव मोड मिल रहा है और अगर कंजर्वेटिव में जा रहे हैं तो आप यहाँ चुनिए, एक मैंने चुना और जैसे मैंने दो क्लिक क्लिक किया तो इसने कह दिया कि मैक्सिमम वन ही चुन सकते हैं आप। तो अगर आप अपने आप तो यहाँ चॉइस चेंज करते हैं तो एक, एक ही पी एफ एम यहाँ आपको मिलेंगे और उस पी एफ एम का सिर्फ एक ही scheme आपको मिलेगा। तो यहाँ कोई भी एक पेंशन फंड मैनेजर ले लिया, तो मैंने टाटा लिया। आगे देखते क्या बताता है। आगे कहेगा कि ये सबमिट कीजिए और ओ टी पी आप पर आएगी, उस ओ टी पी से वेरीफाई करने के लिए कहेगा। तो ये आ चुका है, ये इसने कहा कि सेंड ओ टी पी। ये सारी डिटेल कि कौन सी scheme किस scheme में जा रहे हैं और पहले कौन सा चॉइस है, ये सारा आप देख सकते हैं। फिलहाल इसमें पहले वाला चॉइस नहीं बता रहा है जो कंजर आपकी अभी की है। और ये ऑप्शन आपको मिलेगा ऑनलाइन ट्रांजैक्ट ऑनलाइन में scheme preference चेंज में। तो यहाँ पर ये चीज़ें देख सकते हैं। तो मेरी तरफ से यही हो, राय होगी कि आप जिस scheme में हैं बाय डिफ़ॉल्ट आपको जो मिला है आप उसी में बने रहिए। एक अभी तक गवर्नमेंट एम्प्लॉई को इक्विटी में ज़्यादा एक्सपोजर देने के लिए कोई भी प्रस्ताव नहीं है। हाँ, यहाँ ये प्रस्ताव ज़रूर हुआ है कि उन्हें गारंटेड रिटर्न दिया जाए। तो फिलहाल गारंटेड रिटर्न जिसे पसंद है वो ले सकते हैं। मैं तो इक्विटी में अपना एक्सपोजर ज़्यादा चाहता हूँ। मेरे साथ जो लोग भी सोचते हैं, जो एम्प्लॉई है, क्योंकि अब मुझे कमेंट मिल रहे हैं तो ये समझ में आता है कि मैं ही अकेला नहीं हूँ जो इक्विटी में एक्सपोजर ज़्यादा चाहता हूँ। तो ऐसे लोग जो इक्विटी में ज़्यादा एक्सपोजर चाह रहे हैं वो लाइफ साइकिल चेंज करें और बाद में उन्हें पता चल रहा है कि लाइफ साइकिल चेंज करने के बाद वो फंस रहे हैं। वो सोच रहे हैं कि उनको एक ऐसी लाइफ साइकिल मिलेगी जहाँ इक्विटी का एक्सपोजर बढ़ेगा और उनको ऐसी लाइफ साइकिल मिल जा रही है जैसे एल सी फिफ्टी की जगह उन्हें एल सी ट्वेंटी फाइव मिल जा रहा है। जैसे समझ का फेर हो सकता है कि उन्होंने कुछ और प्रयास किया हो, कुछ और चुनाव हो गया हो, लेकिन कुल मिला के जो चीज़ उन्हें चाहिए वो नहीं मिल रही है। तो आप ऐसा मत कीजिएगा, लाइफ साइकिल चेंज मत कीजिएगा। पेंशन फंड मैनेजर भी आप अगर चेंज करना चाहेंगे तो फिर आप फंस जाएंगे। यहाँ पर टीयर वन अकाउंट में आपके पास ये सारी सुविधाएं उपलब्ध नहीं हैं। कहने को तो सब कुछ है कि हम पेंशन फंड मैनेजर चेंज कर सकते हैं, scheme चेंज कर सकते हैं, लेकिन वेराइटी नहीं है आपके पास। आपके पास आज़ादी नहीं, स्वतंत्रता नहीं कि आप अपने हिसाब से सब कुछ चेंज कर सकें। तो फ़िलहाल दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही।
अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। एक कमेंट भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं ऐसे यूज़फुल कंटेंट आपके पास ले आ पाता हूँ। दोस्तों, मेरा चैनल मोनिटाइज है लेकिन अभी उस पर अर्निंग नाम मात्र की है। मैं अपना स्टूडियो सेटअप करना चाहता हूँ जिसके लिए मुझे फंड की आवश्यकता है। तो आप सबका धन्यवाद, आपके सहयोग से ये चैनल ग्रो कर पा रहा है। आप सुपर थैंक्स के माध्यम से मुझे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। जिन दस लोगों का कंट्रीब्यूशन मुझे सबसे पहले मिलेगा उनका नाम मैं किसी वीडियो में रिलीज ज़रूर करूंगा। दोस्तों, मैं इस चैनल पर ऐसे यूज़फुल कंटेंट लाता रहता हूं। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नॉलेज, इन्फॉर्मेशन और अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।